कक्षा 8 गणित प्रश्नावली है 2.2। ये नए सिलेबस के अनुसार आपकी 2.2 प्रश्नावली है। पुरानी किताब है अगर आपके पास में तो आपकी 2.5 वाली जो प्रश्नावली है पेज नंबर 37 पर वो वाली मिलेगी, 37-38 पर। और नए सिलेबस के अनुसार आपके पेज नंबर 9 पे ये 2.2 प्रश्नावली है, वो दोनों सेम ही है। और ये नए सिलेबस के अनुसार नई किताब के अनुसार आपकी 2.2 प्रश्नावली को इसमें हम सोल्व करते हैं 2023-24 का जो नया सिलेबस आया है उसके अकॉर्डिंग। तो सबसे पहला सवाल आपके हैं 2.2 का। 2.1 हमने पिछले वीडियो में सोल्व किया था पूरा, वो आपको मिल जाएगा इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। इस वीडियो में हम आपके 2.2 प्रश्नावली है इसके सारे सवालों को सोल्व करेंगे। 2.2 में आपको रैखिक समीकरणों के हल ज्ञात करने, यानी कि इसमें जो हमारा x दे रखा है इसका आपको मान ज्ञात करना है। तो इनको पहले हम रैखिक समीकरण के रूप में बदलेंगे, फिर इसको हम हल करेंगे। ये बट्टे वाली संख्या दे रखी है, इसको हम पहले रैखिक समीकरण रूप में बदलते हैं। ये x बटा दो माइनस एक बटा पाँच बराबर x बटा तीन प्लस एक बटा चार है। तो यहाँ पर सवाल को हल करने से पहले ये जो x बटा तीन है और x बटा दो है, इनको हम एक तरफ करेंगे और एक बटा पाँच और एक बटा चार को हम एक साइड में ले जाएंगे। तो ये हमने पक्षांतरण के नियम में भी देखा था कि इसका जो नियम है, माइनस वाली संख्या बराबर से इधर आती है तो वो प्लस में चली जाती है और प्लस वाली संख्या बराबर से इधर आती है तो वो हमारी माइनस में हो जाती है। तो ये हम इसमें पक्षांतरण करके इसको सही रूप में लिखेंगे। तो ये सबसे पहले आ जाएगा हमारा x बटा दो, ये प्लस का x बटा तीन है, इधर आएगा तो हो जाएगा आपका माइनस का x बटा तीन, बराबर में एक बटा चार पहले से ही है और इसमें हम जोड़ेंगे, ये जोड़ेंगे इसलिए क्योंकि माइनस का एक बटा चार, एक बटा पाँच बराबर से इधर आएगा तो प्लस का बन जाएगा, तो ये हमारा एक बटा पाँच हो जाएगा। अब हम इसको लघुत्तम लेके जोड़ बाकी करेंगे। 2 और 3 के लघुत्तम कितने आते हैं? 2 और 3 के जो लघुत्तम आते हैं वो आते हैं 6। 2 3 6 होता है तो हमने यहाँ लघुत्तम ले लिए 6। 2 का भाग देंगे 6 में कितने बार जाएगा? 3 बार जाएगा। 2 3 6 और 3 को गुणा करेंगे x से तो तीन एक्स हो जाएगा। ये माइनस 3 का भाग देंगे 6 में 2 बार, 2 को x से गुणा करें तो ये हो जाएगा आपका दो एक्स और बराबर में इसमें हम लघुत्तम लेंगे 4 और 5 का, तो 4 और 5 के जो तो लघुत्तम आते हैं वो चारों पंजे 20 आता है। तो 4 का भाग देंगे 5 में, 20 में तो 5 बार जाएगा तो 5 ऊपर आ जाएगा ये, प्लस 5 का भाग देंगे 20 में वो 4 बार जाएगा, 5 चौक 20, 4 को 1 से गुणा करेंगे ऊपर से तो चार, चार एकम चार आ जाएगा। अब इसको हम हल कर लेते हैं आगे और यहाँ पर ये तीन एक्स में से दो एक्स घटेगा तो यहाँ पे एक ही एक्स बचेगा और बटे में हमारा 6 आ जाएगा, बराबर 5 और 4 दोनों को जोड़ेंगे तो ये कितना हो जाएगा, 9 आ जाएगा और बटे में आएगा हमारा 20। आप चाहे तो इसे 6 को और इस 20 को काट सकते हैं। यहाँ पे यहाँ पे नीचे वाली संख्या नीचे वाली संख्या से कट जाती है क्योंकि ये बराबर से इधर आएगी, आएगी तो ये भाग में तो ये गुणा में चली जाएगी। तो इसको हम थोड़ा सा और आगे सोल्व करते हैं।
तो यहाँ पर जो ये छः है, हम तो x का मान ज्ञात करना तो इस छः को यहाँ से हटाएंगे, ये भाग में इधर आएगा तो ऊपर गुणा में चला जाएगा। तो ये आ जाएगा हमारा x बराबर, इसको हम यहाँ पर लिखेंगे, या लिखेंगे x बराबर ये छः इसके नौ के गुणा में चला जाएगा, तो ये आ जाएगा नौ इंटू छः और बटे में आ जाएगा हमारा बीस। आप चाहे तो इसको दो के पहाड़े से काट भी सकते हैं। तो दो के पहाड़े से काटेंगे तो ये दो का पहाड़े से ये छः कटेगा आपका तीन बार, ये छः कटेगा आपका तीन बार और ये बीस कटेगा दस बार। इसका जो फाइनल उत्तर आएगा, नौ को तीन से गुणा करेंगे, नौ तिया सत्ताईस और बट्टे में हमारा दस आ जाएगा। यही हमारा आंसर होगा क्योंकि सत्ताईस और दस और आगे नहीं कटेंगे। तो ये हमारा x का मान है सत्ताईस बटा दस। तो आइए अब इसका जो दूसरा वाला सवाल इसको हम सोल्व करके देखते हैं। ये वाला दूसरा सवाल है एन बटा दो माइनस तीन एन बटा चार प्लस पाँच एन बटा छः बराबर इक्कीस। इसको हम सोल्व करते हैं और एन का मान इसमें ज्ञात करते हैं। तो ये हमने दूसरा सवाल लिखा है यहाँ पे एन बटा दो माइनस तीन एन बटा चार प्लस पाँच एन बटा छः। यहाँ पर एन बराबर से एक तरफ ही है तो इनको वापस जो पक्षांतर करने की ज़रूरत नहीं है। तो हम सबसे पहले इनका लघुत्तम लेके जोड़ बाकी कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, दो का, चार का और छः का लघुत्तम निकालेंगे। एक ऐसी संख्या लेनी है जो दो के पहाड़े में भी आए, चार के पहाड़े में भी आए और छः के पहाड़े में भी आए, और वो संख्या छोटी से छोटी होनी चाहिए। ऐसी संख्या बारह होती है जो दो के पहाड़े में भी आती है, चार में भी आती है और छः के पहाड़े में भी आती है। और आप चाहे तो दो, चार, छः का लघुत्तम इस प्रकार से भी निकाल सकते हैं। दो का भाग देंगे एक बार, दो बार और तीन बार, फिर दो का देंगे एक बार और तीन के तीन ही, फिर तीन का देंगे एक, एक और एक, यानी कि दो दूनी चार और चार तिया बारह। तो लघुत्तम जो आएगा वो दो इंटू दो इंटू तीन बराबर बारह हो जाएगा। तो लघुत्तम कितना लेंगे, दो, चार और छः का लघुत्तम, ये दो, चार और छः का जो लघुत्तम है वो हो जाएगा आपके बारह। अब इस इसका भाग देंगे हम यहाँ पे, दो, चार और छः का लघुत्तम बारह ले लिया हमने। फिर सबसे पहले इस दो का भाग देंगे बारह में, जो कितनी बार जाएगा, दो छंग बारह होते तो छः बार भाग चला जाएगा। छः को गुणा करेंगे वापस एन से, तो ये हो जाएगा आपका छः एन। छः को एन से गुणा किया तो हमारा छः एन आया। अब हम वापस माइनस से तो माइनस लिख लेंगे, चार का भाग देंगे बारह में, तो चार का भाग बारह में तीन बार जाएगा, चार तिया बारह होते हैं, और तीन को गुणा करेंगे तीन एन से, तो तीन तिया नौ एन हो जाएगा। तो यहाँ पर आ जाएगा आपका नौ एन। फिर बीच में प्लस है तो प्लस लिख लेंगे और फिर छः का भाग देंगे बारह में, तो कितनी बार आएगा, दो बार जाएगा, छः दूनी बारह। फिर दो को गुणा करेंगे हम पाँच एन से, तो दो इंटू पाँच एन करेंगे तो दो पंजे दस एन होता है, तो प्लस के दस एन हम यहाँ पे लिख लेंगे। और बराबर में जो हमारा इक्कीस है उसको हम वैसे वैसे ही लिख लेंगे। अब यहाँ पे जोड़ भी हो रही है और बाकी भी हो रही है, तो पहले हम जोड़ करेंगे फिर हम इसको घटाएंगे।
तो सबसे पहले प्लस प्लस वाले जुड़ जाएंगे तो ये छः एन और दस एन जुड़ जाएंगे, छः एन प्लस दस एन और माइनस में ये नौ एन हो जाएगा। तो छः और नौ, ये छः और दस जुड़ेंगे तो ये हो जाएगा आपका सोलह एन माइनस नौ एन। अब सोलह में से नौ को घटाएंगे तो जो कितना बच जाएगा आपका, ये बचेगा आपका सात एन। यहाँ पर बच जाएगा आपका सात एन। तो इसको हम यहाँ पे लिख लेंगे। सबसे पहले इन दोनों की जोड़ कर लेते हैं, छः एन और इस दस एन की जोड़ करेंगे जो कितना हो जाएगा आपका छः और दस सोलह एन माइनस नौ एन और बट्टे में लघुत्तम का हमारा बारह और बराबर में हमारा चल रहा है सवाल का इक्कीस। अब हम यहाँ पे घटा लेते हैं। देखो सोलह में से नौ जाएगा तो कितना बचेगा, यहाँ पे बचेगा हमारा सात एन और बटे में हमारा जो बारह है वो लघुत्तम का चल ही रहा है तो बारह हो जाएगा और बराबर में कितना आ जाएगा हमारा इक्कीस आ जाएगा। हमें मान ज्ञात करना है एन का, एन का मान ज्ञात करना है तो एन को अकेला करना पड़ेगा। इस सात को भी हम यहाँ से हटाएंगे गुणा से और बट्टे में जो ये बारह भाग में है इसको यहाँ पे गुणा में ले जाएंगे। तो यहाँ पर हम अगली स्टेप में इसको लिखेंगे एन बराबर ये इक्कीस इंटू ये बारह भाग वाले ऊपर गुणा में चला जाएगा यहाँ पे, और ये सात जो ऊपर गुणा में है वो नीचे भाग में आ जाएगा। अब हम यहाँ पे सात के पार से इक्कीस को काट देंगे, ये सात एकम सात और सात तिया इक्कीस। तो एन बराबर कितना आ जाएगा हमारा, एन बराबर तीन इंटू बारह और बारह को तीन से गुणा करते तो कितना आता है, बारह तिया छत्तीस आता है और यही अपने आंसर है। तो दूसरे का जो आंसर आएगा वो बारह तिया छत्तीस आ जाएगा। ये इस प्रकार से आपको लिख लेना है। तो इसमें हमने लघुत्तम लेके जोड़ की है। अब हम इसमें करेंगे आपके सवाल नंबर तीन। सवाल नंबर तीन है x प्लस सात माइनस आठ एक्स बटा तीन बराबर सत्रह बटे छः माइनस पाँच एक्स बटे दो। यहाँ पर दोनों तरफ x है तो हम x को एक तरफ ले जाएंगे। ये वाला जो हमारा माइनस का पाँच एक्स बटा दो है इसको हम इधर से इधर शिफ्ट करेंगे, ये माइनस का बराबर से इधर आएगा तो प्लस हो जाएगा। और दूसरी चीज़ ये जो हमारा सात है ये बिना x वाला है तो इसको हम बराबर से इधर लाएंगे, ये प्लस का है इधर आएगा तो माइनस का सात हो जाएगा। तो इन दोनों को हम पहले जो पक्षांतरण करके लिख लेते हैं फिर लघुत्तम लेते हैं। तो पहले हम x या माइनस का आठ एक्स बटे तीन तो वैसे वैसे ही रहेगा, माइनस का पाँच एक्स बटा दो बराबर से इधर आएगा तो प्लस का बन जाएगा पाँच एक्स बटे दो और बराबर में है हमारा सात बटे छः और ये प्लस का सात बराबर से इधर आएगा तो माइनस का सात बन जाएगा। अब तक हमने क्या किया, पक्षांतरण किया है, माइनस वाले बराबर से इधर ले गए तो इसको हमने प्लस में बदल दिया, प्लस वाले सात को हम बराबर से इधर लाए तो इसको हमने माइनस में बदल दिया। एक्स एक्स वाले अब एक तरफ हो गए, बिना एक्स वाले एक तरफ हो गए। अब इनका हम लघुत्तम लेके जोड़ बाकी करते हैं।
इसके बटे में कुछ नहीं तो एक है, एक्स के बटे में कुछ नहीं तो एक लिख सकते हैं, सात के बटे में कुछ नहीं तो हम एक लिख सकते हैं। ये हमने लिख लिया। अब हम एक का, तीन का और दो का लघुत्तम लेंगे और छः का और एक का भी लघुत्तम लेंगे। दोनों तरफ लघुत्तम लेंगे तो आप लिख भी सकते हैं दोनों तरफ लघुत्तम लेने पर, तो लघुत्तम लेने पर या फिर लघुत्तम लेके हल करने पर। तो ये बार बार हम इसमें लघुत्तम ले रहे हैं तो आपको लघुत्तम लेना आना चाहिए। अलग से मैं एक वीडियो के माध्यम से और आपको समझा दूंगा लघुत्तम किस प्रकार से आपको लेना है। तो ऐसी संख्या लेते हैं जो एक के पहाड़े में, तीन के पहाड़े में और दो के पहाड़े में भी आती हो और वो सबसे छोटी हो, तो वो है हमारा छः। छः देखो तीन के पहाड़े में भी आते हैं, छः दो के पहाड़े में भी आते हैं, छः एक के पहाड़े में भी आता है। तो हमने लघुत्तम ले लिया छः। तो इधर तो लघुत्तम आ जाएगा आपका बराबर से इधर छः लघुत्तम आ जाएगा और बराबर से इधर भी छः कम छः हो जाएगा। ठीक है, ये हम लघुत्तम में छः ले लेते हैं। पहले बराबर से इधर वाले को हल करते हैं। एक का भाग देंगे छः में जो कितने बार जाएगा, छः बार जाएगा। फिर छः को गुणा करेंगे एक्स से जो कितना हो जाएगा, छः एक्स हो जाएगा। बीच में माइनस है तो माइनस लिखेंगे। तीन का भाग देंगे इस छः में जो दो बार जाएगा और दो को आठ से गुणा करेंगे तो दो इंटू आठ एक्स करेंगे तो दो आठ ही सोलह होता है, ये सोलह एक्स हो जाएगा। तो यहाँ पर आ जाएगा आपका सोलह एक्स। फिर बीच में प्लस है तो प्लस लिख लेंगे। दो का भाग देंगे छः में जो तीन बार जाता है और तीन को पाँच से गुणा करेंगे तो पाँच या पंद्रह एक्स हो जाएगा, यह आ जाएगा पंद्रह एक्स। अब बराबर से इधर भी हम इसका लघुत्तम लेंगे तो छः और एक का लघुत्तम लिया हमने छः ले लिया। छः का भाग छः में एक बार जाएगा तो छः एकम छः और एक को सत्रह से गुणा करेंगे तो सत्रह एकम सत्रह, माइनस है तो माइनस लिखेंगे। अब हम क्या करेंगे इसमें इस एक का भाग देंगे छः में जो कितने बार जाएगा, छः बार जाएगा और छः को गुणा करेंगे फिर सात से तो छः सात ही बयालीस होते हैं। अब तक हमने केवल लघुत्तम लेके जोड़ बाकी की है, इसको हम आगे सोल्व करते हैं। यहाँ पर छः एक्स और पंद्रह एक्स जुड़ेंगे क्योंकि दोनों प्लस के हैं, प्लस प्लस वाले जुड़ जाते हैं तो छः और पंद्रह इन दोनों को जोड़ेंगे तो पंद्रह और छः कितने होते हैं, इक्कीस एक्स हो जाएगा। तो पंद्रह और छः इनको जोड़ेंगे तो ये हो जाएगा हमारा इक्कीस एक्स माइनस में सोलह एक्स और बट्टे में हमारा छः। बराबर में सत्रह में से हम बयालीस को माइनस करेंगे तो सत्रह में से बयालीस को माइनस करेंगे तो ये माइनस के पच्चीस बचेंगे। सत्रह में से बयालीस तो नहीं जाते तो हम उल्टा घटाएंगे, उल्टा घटाएंगे बयालीस में से सत्रह तो कितना बचेगा ये हमारा पच्चीस बचेगा और हमने उल्टा घटाया तो हम माइनस लगा लेंगे तो माइनस का ये पच्चीस ऊपर बचेगा और बटे में छः हमारा लघुत्तम का चलता रहेगा। यहाँ पर इक्कीस में से सोलह को घटाएंगे और बटे में छः लिखेंगे, बराबर में पच्चीस बटा छः रहा है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, अगली स्टेप में इक्कीस में से सोलह को घटाएंगे तो इक्कीस में से सोलह को घटाएंगे तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, तो 21 में से 16 को घटाएंगे, 21 में से 16 को घटाएंगे तो यहाँ पर आ जाएगा आपका पाँच एक्स और बटे में छः और बराबर में हमारा आएगा माइनस का 25 और बटे में छः। यहाँ पर देखो ये वाला छः बराबर में इधर है, ये भाग में है और बराबर से इधर जाएगा तो ऊपर गुणा में जाएगा और गुणा में जाएगा तो इंटू करेंगे, छः से छः कट जाएगा। तो हम इस छः को यहीं पे काट रहे हैं क्योंकि ये दोनों तरफ सेम है, तो इस छः से ये वाला छः कट जाएगा। बचेगा क्या हमारे पास में, अब हमारे पास में जो संख्या बची हुई है वो इस प्रकार है, पाँच एक्स बराबर माइनस के पच्चीस। हमें तो एक्स का मान ज्ञात करना है, एक्स का मान ज्ञात करना है तो इस माइनस के पच्चीस में हम ये गुणे वाला जो पाँच है इसको भाग में ले आएंगे, तो एक्स का जो मान आएगा वो आ जाएगा हमारा एक्स बराबर माइनस पच्चीस में पाँच का भाग देंगे तो माइनस के पाँच बार जाएगा, प्लस माइनस माइनस होता है भाग में, ऊपर प्लस की संख्या है या ऊपर माइनस की संख्या और नीचे प्लस की संख्या है भाग में, तो ये हमेशा माइनस ही आती है। तो ये हमने लिखा माइनस के पाँच, तो इसका जो उत्तर आया वो एक्स बराबर माइनस के पाँच है, वो ही हमारा आंसर है। इस प्रकार से आपको जो सवाल नंबर तीन को सॉल्व कर लेना है। इसका जो सवाल नंबर चार है उसको भी हम जल्दी से सॉल्व कर लेते हैं। देखो इसका चौथा सवाल है, x माइनस पाँच बटे तीन है और बराबर में x माइनस तीन बटे पाँच है। पहले तो ये x के नीचे अकेली संख्या के नीचे ये दो कोई संख्या होती थी, अब दोनों के नीचे ये संख्या दे रखी है, तो हम इसको पहले क्रॉस गुणा करेंगे। यहाँ पर पक्षांतर नहीं करेंगे, पहले हम क्रॉस गुणा करेंगे। इस पाँच को गुणा करेंगे इस ये x माइनस पाँच से और तीन को गुणा करेंगे हम x माइनस तीन से। तो अगली स्टेप में इसको हम लिखेंगे पाँच इंटू एक्स माइनस पाँच बराबर तीन इंटू एक्स माइनस तीन। ये किया हमने। अब इसको पाँच को अंदर गुणा कर देंगे तो पाँच का x से गुणा करेंगे तो पाँच एक्स हो जाएगा, फिर माइनस है तो माइनस पाँचों पंजे पच्चीस हो जाएगा। पाँच का हम अंदर गुणा कर रहे हैं, बराबर तीन को x से गुणा करेंगे तो ये तीन एक्स हो जाएगा और तीन को तीन से गुणा करेंगे तो माइनस में तीन तिया नौ हो जाएगा। अब हमारा जो सवाल है वो दोनों तरफ x वाली संख्या तो पक्षांतर कर देंगे, प्लस के जो तीन एक्स हैं, ये जो प्लस के तीन एक्स है बराबर से इधर आएंगे तो माइनस के बन जाएंगे और ये माइनस के पच्चीस बराबर से इधर आएंगे तो प्लस के पच्चीस बन जाएंगे। हम इनको पक्षांतरण करके लिख लेते हैं। यहाँ पर हम लिखेंगे पाँच एक्स, यहाँ पर आ जाएगा हमारा पाँच एक्स, ये प्लस के तीन एक्स बराबर से इधर आएगा तो माइनस का तीन एक्स बराबर ये माइनस के नौ और माइनस के पच्चीस इधर आएंगे तो प्लस के पच्चीस बन जाएंगे। अब इसको हम आगे सोल्व कर लेते हैं। पाँच में से तीन जाएगा तो दो एक्स बचेगा बराबर, देखो माइनस के नौ और प्लस के पच्चीस, प्लस माइनस माइनस होता है, और तो पच्चीस में से नौ को घटा लेंगे तो यहाँ कितना बच जाएगा, सोलह बचेगा, और सोलह प्लस का बचेगा क्योंकि जो बड़ी संख्या होती है उसका निशान लिखते हैं। तो हमने पच्चीस में से घटाया नौ को, जो कितना बच गया, सोलह बच गया। यहाँ पर x का मान ज्ञात करना है तो इस दो को भी हटाएंगे, दो इसके गुणा में बराबर से इधर आएगा तो इसके भाग में चला जाएगा, तो ये x बराबर क्या हो जाएगा, ये सोलह बटे दो आ जाएगा। यानी कि x का मान कितना आ गया इसमें, ये x बराबर कितना आ जाएगा, आठ आ जाएगा, और यही हमारा आंसर है। तो x बराबर आठ इसका उत्तर है। सवाल नंबर चार सोल्व किया, अब हम इसका पाँचवा सोल्व करते हैं। तो ये है आपका सवाल नंबर पाँच, तीन टी माइनस दो बटे चार माइनस दो टी प्लस तीन बटे तीन बराबर दो बटा तीन माइनस टी। सबसे पहले इस टी को हम यहाँ से हटा के बराबर से इधर ले आएंगे, फिर लघुत्तम लेके इसको सोल्व करते हैं। तो यहाँ पर इसको हम वापस लिखते हैं, तीन टी माइनस दो और बटे में कितना आ जाएगा, चार, ये ऊपर पूरा एक कोष्टक में है, ये दोनों एक साथ हैं, माइनस यह आ जाएगा आपका दो टी प्लस के तीन और बटे में आपका तीन, और माइनस में आ जाएगा आपका ये माइनस का टी बराबर से इधर आएगा तो प्लस में बन जाएगा, तो प्लस में लिखेंगे इसको हम टी, और बराबर में क्या बचेगा, दो बटा तीन बच जाएगा। इस टी के नीचे कुछ नहीं तो हम क्या लिखेंगे, एक लिख लेंगे, तो ये टी बटा एक हो जाएगा। अब हम इसमें लघुत्तम लेंगे, फिर इसको सोल्व करते हैं। तो लघुत्तम जो आएगा वो तीन चार और एक का आएगा, एक चार तीन का लघुत्तम, चार तिया बारह आ जाएगा, तो बारह इसका लघुत्तम लेंगे। इसको थोड़ा सा हम आगे सोल्व करते हैं। तो यहाँ पर जो इसका लघुत्तम आएगा वो कितना आएगा, बारह इसका लघुत्तम आएगा। लाइन खींच के हमने इसका लघुत्तम ले लिया बारह। फिर इस चार का भाग देंगे बारह में, जो कितनी बार जाएगा, तीन बार जाएगा, तो इस तीन को ऊपर गुणा करेंगे तीन टी माइनस दो से, माइनस ये तीन का भाग देंगे बारह में, जो कितनी बार जाएगा, चार बार जाएगा, और चार को गुणा करेंगे दो टी प्लस के तीन से, फिर प्लस एक का भाग देंगे बारह में, बारह बार जाएगा, और बारह को टी से गुणा करेंगे तो बारह टी हो जाएगा, और बराबर में चलता रहेगा हमारा दो बटा तीन। अब हम इसको आगे सोल्व करते हैं। यहाँ पर तीन का अंदर गुणा होगा तो ये हो जाएगा आपका तीन तिया नौ टी, यहाँ पर आ जाएगा तीन तिया नौ और टी माइनस तीन दूनी छः माइनस माइनस के चार को प्लस के दो से गुणा करेंगे तो प्लस माइनस माइनस गुणा होकर माइनस बनेगा, तो चार दूनी आठ टी और प्लस माइनस माइनस चार तिया बारह, फिर प्लस में आ जाएगा हमारा बारह टी। ये हमने लिखा यहाँ पे, और इसका लघुत्तम कितना आया था, बारह आया था, तो इसके नीचे बारह लिख लेंगे, बराबर में हमारा चलता रहेगा दो बटा तीन। अब इसमें हम क्या करते हैं, इसको हम काट देते हैं यहाँ पे। ये जो तीन है इससे तीन एक बार कटेगा और बारह कट जाएगा आपका चार बार, क्योंकि ये ऊपर भाग में चला जाएगा ये, तो ये भाग वाला गुणा में जाएगा तो इंटू में बारह होगा और इसको हम चार बार लिख लेंगे। तो चाहे आप इसको यहाँ पे लाके काट सकते हो।
तो यहाँ पे ये कटेगा एक बार और ये बारह कटेंगे चार बार। अब हम इसको हम क्या करते हैं, टी टी वाले को अलग जोड़ लेते हैं और बिना टी वाले को अलग जोड़ते हैं। नौ टी, आठ टी और बारह टी ये सभी जोड़ेंगे, अलग अलग हैं तो, तो प्लस के प्लस में जुड़ जाएंगे। तो ये बारह और नौ दोनों जुड़ेंगे तो बारह और नौ कितने हो जाएंगे, यहाँ पर अगली स्टेप में लिखेंगे हम इसको बारह और नौ ये हो जाएंगे आपके इक्कीस टी, यहाँ पे लिखेंगे हम इसको इक्कीस टी और माइनस में हमारा आठ टी। यहाँ पे माइनस के छः और माइनस के बारह माइनस के अट्ठारह हो जाएंगे और बट्टे में कितना है चार है, तो इस चार को हम ऊपर ले जाएंगे, ठीक है। ये बराबर में आपका छोड़ देंगे इसको, तो ये हो जाएगा आपका दो बटा तीन, ये है आपके दो, ये अंदर से गुणा हो जाएगा। इसको वापस काट के लिख लेते हैं यहाँ पे, ये है आपके दो इंटू चार, ये तीन तो कट गए बारह से, तो यहाँ पे दो इंटू चार यानी कि आठ हो जाएगा, दो इंटू चार। यहाँ पर इक्कीस में से आठ को घटाएंगे तो ये बच जाएगा आपका इक्कीस में से आठ को, तो यहाँ बचेगा आपका तेरह टी, यहाँ क्या बचेंगे आपके तेरह टी माइनस अठारह और बराबर में चार दूनी आठ। यहाँ माइनस के अठारह बराबर से इधर जाएंगे तो प्लस के अठारह बनेंगे, तो ये हो जाएगा आपका तेरह टी बराबर आठ प्लस अठारह। आठ और अठारह को जोड़ेंगे, आठ और अठारह को, तो आठ और अठारह को जोड़ेंगे तो ये छब्बीस हो जाएगा। तेरह टी बराबर कितना हो जाएगा, तेरह टी बराबर छब्बीस। हमें तो टी का मान ज्ञात करना है, तो इस छब्बीस को भी हम यहाँ से हटा देंगे, छब्बीस को हम भाग में ले जाएंगे, छब्बीस के भाग में ले जाएंगे तेरह को, तो ये छब्बीस में तेरह का भाग जाएगा आपके दो बार, तो टी का मान कितना है आपके, टी का मान आया इसमें दो, तो टी बराबर हम लिख लेंगे इसमें दो और ये हमारा आंसर है। ये है आपके सवाल नंबर छः, ये है m माइनस एम माइनस एक बटा दो बराबर एक माइनस एम बटा दो बटे तीन। तो इसमें हम क्या करेंगे, m वाले को एक तरफ ले आएंगे और बिना m वाले को एक तरफ रखेंगे। तो ये हमारा जो पूरा भाग है माइनस वाला, इसको हम उठा के इधर ले आएंगे जो प्लस का बन जाएगा। देखो यहाँ पे लिखेंगे हम इसमें m माइनस एम माइनस एक बटा दो, ये माइनस का है, बराबर से इधर आएगा तो प्लस का बन जाएगा, तो यहाँ लिखेंगे हम प्लस ये m माइनस दो। ये देखो पूरा यहाँ से हटाए, ये वाला माइनस प्लस बनेगा, ये वाला नहीं आएगा, तो m माइनस दो बटे तीन आ जाएगा और बराबर में एक चलेगा।
अब m के नीचे कुछ नहीं तो हम m के नीचे एक लिख लेंगे, तो ये m बटा एक हो जाएगा। एक का, दो का और तीन का लघुत्तम लेंगे तो एक दो तीन का लघुत्तम कितना आएगा आपके छः आ जाएगा, ये छः इसका लघुत्तम आएगा। एक का भाग छः में देंगे छः बार जाएगा, छः को m से गुणा करेंगे तो छः एम आ जाएगा। माइनस दो का भाग छः में देंगे तीन बार, तीन को m माइनस दो एक से गुणा करेंगे तो तीन गुणा m माइनस एक आ जाएगा। फिर अगले स्टेप में प्लस है तो प्लस लिखेंगे, यहाँ तीन का भाग देंगे छः में दो बार जाएगा और दो को गुणा करेंगे m माइनस दो से, बराबर में कितना है छः, एक है तो एक चलता रहेगा। गुणा कर लेते हैं, ये भाग में है, इसको हम यहाँ से हटा के इधर गुणा में भेज देंगे तो ये आ जाएगा आपका छः एम माइनस, देखो इस तीन को एम से गुणा करेंगे तो माइनस के तीन एम हो जाएगा, माइनस माइनस गुणा होके प्लस का तीन एकम तीन आ जाएगा, फिर प्लस में दो एम और प्लस माइनस माइनस दो को दो से गुणा करेंगे तो चार आएगा और बराबर में एक इंटू छः आ जाएगा। हमने इस छः को भाग में था, इसको गुणा में ले गए। अब हम क्या करेंगे, एम एम वाले को जोड़ लेंगे प्लस प्लस वाले को, तो ये छः एम और ये दो एम दोनों प्लस के तो जुड़ जाएंगे, छः और दो कितने हो गए आठ एम हो जाएंगे। ये माइनस के पाँच एम वैसे वैसे लिखेंगे, माइनस तीन एम, पाँच एम नहीं तीन एम, और फिर जो बचा हुआ है इनको हम बराबर से उधर ले जाएंगे, तो ये प्लस का तीन है, ये उधर जाएगा तो माइनस का तीन हो जाएगा, तो इसको हम लिख लेते हैं प्लस का तीन और माइनस के चार बराबर में छः कम छः। इन दोनों को हम घटा लेंगे। देखो यहाँ प्लस का तीन और माइनस के चार, यहाँ कितना बचेगा माइनस का एक बचेगा, तो यहाँ पे हमारे पास में है आठ और तीन, आठ में से तीन जाएगा तो पाँच एम बचेगा। ये प्लस के तीन माइनस के चार, प्लस माइनस माइनस तीन में से चार जाएगा तो माइनस का एक बचेगा, बराबर में हमारा छः बचेगा। अब देखो हमें m का मान ज्ञात करना है तो पाँच एम को अकेला रखेंगे, इस एक को इधर ले जाएंगे तो छः माइनस का एक इधर आएगा तो प्लस का एक बन जाएगा, यानी कि हम छः में एक जोड़ देंगे तो हमारे पास आ जाएगा सात। तो पाँच एम बराबर सात आया, हमें तो m का ही मान ज्ञात करना है, तो इस पाँच को भी हम सात के बट्टे में ले आएंगे और ये हमारा m का मान आ जाएगा। तो इसी प्रकार से आपको इसमें m का मान ज्ञात कर लेना है। तो अब तक हमने इस प्रश्नावली 2.2 का जो आपके सवाल नंबर एक से लगा के छः तक के जो सवाल है वो सारे सोल्व कर लिए हैं। अब हम इसका सातवां, आठवां, नौवां, दसवां ये चार सवाल और सोल्व करेंगे। इसमें आपको निम्न समीकरणों को सरल रूप में बदलते हुए हल करना है। पहले इनको सरल रूप में लिखना पड़ेगा, फिर इनको हम आगे सोल्व करेंगे। तो आइए इसका जो सातवां सवाल इसको भी हम सोल्व कर लेते हैं।
ये हमारा सवाल नंबर सात है। इस सवाल नंबर सात में आपके तीन टी, तीन कोष्टक टी माइनस तीन बराबर ये दे रखा है आपको पाँच कोष्टक दो टी प्लस एक। तो यहाँ पर हम टी के इस तीन को अंदर गुणा करेंगे, पाँच को भी इसके अंदर गुणा करेंगे, फिर इस सवाल को आगे सॉल्व करते हैं। तो तीन को टी से गुणा किया तो हमारा ये सवाल है, है ना, सातवां सवाल। तो तीन को टी से गुणा किया तो ये तीन टी हो जाएगा, तीन को माइनस के तीन से गुणा करेंगे तो माइनस के नौ हो जाएंगे, बराबर में पाँच को दो से गुणा करेंगे तो पाँच दूनी दस टी हो जाएगा, प्लस पाँच एकम पाँच हो जाएगा। अब हम टी वाले को एक तरफ रखेंगे और बिना टी वाले को एक तरफ रखेंगे। प्लस के दस टी बराबर से इधर आएंगे तो माइनस के दस टी बन जाएंगे, तो तीन टी तो वैसे वैसे ही रहेंगे और माइनस में दस टी आ जाएगा। बराबर में ये प्लस का पाँच वैसे वैसे ही रहेगा पहले से ही, ये जो माइनस के नौ है वो बराबर से इधर आएंगे तो प्लस के बन जाएंगे, तो प्लस के ये नौ आ जाएगा। अब हम क्या करेंगे, तीन में से दस को घटाएंगे, तो तीन में से दस जाते तो माइनस का सात बचता है, तो माइनस के सात टी बराबर नौ में जोड़ेंगे पाँच तो कितना बचेगा, बनेगा चौदह हो जाएगा। अब आपको टी का मान ज्ञात करना है तो इस माइनस सात को यहाँ से हटाओ, प्लस के चौदह में माइनस के सात का भाग देंगे तो सात का भाग चौदह में दो बार जाता है तो प्लस माइनस माइनस, तो टी बराबर आ जाएगा आपका माइनस के दो। ये प्लस है ऊपर नीचे माइनस है तो प्लस माइनस माइनस आएगा, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा टी बराबर माइनस के दो। तो सवाल नंबर आठ आपके सामने है, पंद्रह कोष्टक वाई माइनस चार माइनस दो कोष्टक वाई माइनस नौ और प्लस के पाँच कोष्टक वाई प्लस छः बराबर ज़ीरो। सवाल इतना लंबा ज़रूर है लेकिन बहुत आसान है, इसको हम सोल्व करते हैं। पंद्रह का अंदर गुणा करेंगे, माइनस दो का भी अंदर गुणा करेंगे, प्लस के पाँच का भी अंदर गुणा करके इसको लिख लेते हैं। तो यहाँ पे हम लिखेंगे पंद्रह का वाई से गुणा किया तो पंद्रह वाई हो जाएगा, फिर हम वापस गुणा करेंगे माइनस के चार से तो प्लस माइनस माइनस पंद्रह चौक साठ हो जाएगा ये, और माइनस के दो को वाई से गुणा करेंगे तो माइनस का दो वाई हो जाएगा, माइनस माइनस दोनों गुणा होके प्लस का हो जाएगा और दो नमे अठारह हो जाएगा। फिर प्लस के पाँच को गुणा करेंगे वाई से तो ये हो जाएगा हमारा पाँच वाई, और पाँच को छः से गुणा करेंगे दोनों प्लस के तो छः पंजे तीस हो जाएगा और बराबर में ज़ीरो। अब हम क्या करेंगे, जो वाई वाले प्लस हैं उनको जोड़ लेंगे तो ये प्लस के पंद्रह वाई और प्लस के पाँच वाई जुड़ेंगे तो पंद्रह और पाँच कितने हो जाएंगे, ये बीस वाई हो जाएगा और माइनस में हमारा दो वाई। ये माइनस के साठ है, ये अठारह और ये तीस, ये प्लस के अठारह और प्लस के तीस जुड़ जाएंगे तो ये अड़तालीस हो जाएगा। ठीक है, तीस और अठारह को जोड़ा तो ये हुआ हमारा अड़तालीस प्लस के और माइनस के साठ, तो इसको हम यहाँ पे लिख लेंगे माइनस के साठ और प्लस के अड़तालीस और बराबर में चल रहा हमारा ज़ीरो। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे यहाँ बीस में से इस दो वाई को घटा लेंगे, जो कितना वाई बचेगा, अठारह वाई बचेगा। यहाँ पर माइनस के साठ है और यहाँ पे है अड़तालीस, तो यहाँ पर साठ में से अड़तालीस को घटा देंगे। साठ में से अड़तालीस को घटाएंगे तो ये बचेगा हमारा बारह, वो भी माइनस का। देखो माइनस के बड़ी संख्या है तो माइनस में ही बचेंगे, तो माइनस में बारह बराबर में ज़ीरो। ये हमने साठ में से अड़तालीस को घटाया क्योंकि माइनस के साठ प्लस के अड़तालीस है, तो ये हो जाएगा हमारा माइनस के बारह। अब हम इसको पक्षांतर करेंगे, y का मान ज्ञात करना, तो अठारह वाई बराबर ये माइनस के बारह इधर आएंगे तो प्लस के बारह, और y का मान ज्ञात करना है तो हम अठारह का बारह में भाग दे देंगे, तो बारह बटे अठारह। अब बारह और अठारह किसके पाड़े में आते हैं, छः के पाड़े में आते हैं, तो इसको हम छः के पाड़े से काट देंगे। छः के पाड़े से बारह कटेगा आपका दो बार और अठारह कटेगा तीन बार, तो y का जो फाइनल मान आएगा वो आपका आ जाएगा दो बटा तीन, और यही अपने आंसर है। ये है आपके सवाल नंबर नौ। नौवां सवाल आपके सामने है, तीन कोष्टक ये गुणा हो रहा है पाँच जेड माइनस सात से, माइनस के दो गुणा होगा नौ जेड माइनस ग्यारह से, और बराबर में है हमारा चार कोष्टक आठ जेड माइनस तेरह और माइनस में सत्रह। ये जो चार है वो तेरह तक ही गुणा होगा, माइनस सत्रह से गुणा नहीं हो रहा क्योंकि क्योंकि कोष्टक है वो तेरह तक ही है। तो इसको पहले हम सोल्व करते हैं बराबर के दोनों तरफ, फिर इसका हम पक्षांतरण करके आगे हल करते हैं। तो यहाँ पर तीन पाँच से गुणा होगा तो तीनों पंजे पंद्रह जेड हो जाएगा, ये पंद्रह जेड, तो यहाँ लिखेंगे हम पंद्रह जेड और माइनस में तीनों साथी इक्कीस हो जाएगा। माइनस के दो को नौ से गुणा करेंगे तो माइनस के अठारह हो जाएगा, दो नौ में अठारह जेड, और माइनस माइनस गुणा होके बन जाता है प्लस। माइनस के दो को माइनस के ग्यारह से गुणा करते तो प्लस के ग्यारह दूनी बाईस हो जाएंगे। बराबर से इधर चार का आठ से गुणा करेंगे तो चार आठ बत्तीस हो जाएगा, ये चार आठ बत्तीस जेड, और माइनस में ये प्लस माइनस माइनस और तेरह का चार से गुणा होगा तो बावन हो जाएगा, तेरह चौक बावन, यहाँ लिख लेंगे हम बावन और माइनस में सत्रह चलेगा। अब यहाँ पे हम ये जो जेड है इसको हम एक तरफ प्लस माइनस कर लेंगे, इस वाले जेड को भी हम एक तरफ ले आते हैं, तो ये हो जाएगा आपका पंद्रह जेड माइनस के अट्ठारह जेड। अब जो जेड बचा वो बत्तीस जेड है, तो बत्तीस जेड प्लस के बराबर से इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो इसको माइनस में बत्तीस जेड लिखेंगे। यहाँ पर जो हमारा बचा हुआ है वो माइनस के बावन और माइनस के सत्रह, माइनस के बावन और माइनस के सत्रह दोनों माइनस माइनस के जो जुड़ जाएंगे, सात और दो नौ हो जाएगा, पाँच और एक छः हो जाएगा, माइनस का उनसत्तर हो जाएगा। तो ये माइनस का उनसत्तर आएगा। यहाँ पर जो बचा हुआ है माइनस का इक्कीस वो बराबर से इधर आएगा तो प्लस का इक्कीस बनेगा, और यहाँ पर जो हमारा बाईस है वो बराबर से इधर आएगा तो माइनस का बाईस बनेगा। अब जो हम यहाँ पे जोड़ बाकी करेंगे वो प्लस वाले को प्लस में जोड़ देंगे, माइनस वाले को माइनस में, तो दोनों माइनस माइनस के जुड़ जाएंगे। तो अठारह और बत्तीस दोनों माइनस के हैं तो दो आपस में जुड़ेंगे, तो अठारह और बत्तीस को हम आपस में जोड़ देते हैं। तो अठारह और बत्तीस जब जुड़ेगा तो ये हो जाएगा आठ और दो दस का ज़ीरो और तीन और एक चार और एक पाँच, पचास जेड हो जाएगा, माइनस ये चल रहा यहाँ पे रहेगा पंद्रह जेड, और बराबर में क्या है, बराबर में ये दोनों माइनस माइनस के जुड़ जाएंगे तो ये हो जाएगा नौ और दो ग्यारह, ग्यारह का एक, असल का एक, छः और दो आठ और एक नौ, ये आपके आ जाएगा माइनस में और प्लस में आपका इक्कीस। जो यहाँ पे पंद्रह जेड है इसमें से हम पचास जेड को माइनस करेंगे तो पंद्रह में से पचास जाएगा, वैसे जाता नहीं इसलिए उल्टा घटाएंगे, पंद्रह में से पचास को नहीं घटाएंगे, पचास में से पंद्रह को घटा लेंगे, जो हमारा माइनस का पैंतीस बचेगा। तो पैंतीस जेड ये हो जाएगा और बराबर में इधर माइनस के इक्यावन और प्लस के इक्कीस, जब हम इसको घटाएंगे तो ये माइनस का सत्तर बचेगा। देखो प्लस माइनस माइनस, बड़ी संख्या माइनस, माइनस का निशान बड़ी संख्या के आगे तो माइनस लगेगा, दोनों का जो माइनस माइनस है वो कट जाएगा, ठीक है, ये भाग में जाएगा तो कट जाएगा आपस में। तो यहाँ पर हमने इसको काट दिया तो जो जेड का मान है वो पैंतीस जेड बराबर सत्तर है, तो जेड बराबर आ जाएगा आपके सत्तर बटे पैंतीस। अब सत्तर में पैंतीस का भाग दे दो जो कितनी बार जाएगा, दो बार जाएगा, और ये दो ही अपने आंसर हैं। इस प्रकार से आपको जो नौवां सवाल भी सोल्व कर लेना है। ये आपका दसवां सवाल है और इस प्रश्नावली का ये अंतिम सवाल है आपके दो, दो पॉइंट आपके दो खत्म हो जाएगी। तो दो पॉइंट दो का ये दसवां अंतिम सवाल आपके सामने है। जीरो पॉइंट दो पाँच को गुणा करना है चार एफ माइनस तीन से, बराबर में जीरो पॉइंट जीरो पाँच को गुणा करना है दस एफ माइनस नौ से। यहाँ पर हम क्या करेंगे, जीरो पॉइंट दो पाँच को चार से भी गुणा करेंगे, जीरो पॉइंट दो पाँच को तीन से भी गुणा करेंगे। तो आपको पॉइंट वाला गुणा आना ज़रूरी है इस सवाल के लिए। आसान सा सवाल है और जो हम सिंपल गुणा करते हैं वैसे ही गुणा है, पॉइंट लगा के वापस पॉइंट लगा देना है।
यहाँ पर हम 25 को 4 से गुणा करेंगे तो 25 इंटू चार कितना होता है, 25 इंटू चार होता है 100। दो संख्या छोड़ के पॉइंट है तो हम दो संख्या छोड़ के वापस पॉइंट लगा लेंगे। तो यहाँ एक पॉइंट जीरो जीरो का मतलब क्या हुआ, एक हो जाएगा। तो यहाँ पर पच्चीस जीरो पॉइंट दो पाँच को जब हम चार एफ से गुणा करेंगे तो इसका मतलब हो जाएगा एक एफ। ठीक है, इसको हम गुणा करेंगे, यहाँ गुणा करके लिख रहे हैं यहाँ पे, तो यहाँ लिखेंगे हम एक पॉइंट जीरो जीरो एफ। ठीक है, ये गुणा करके हमने लिख लिया। ये जीरो जीरो का मतलब कोई नहीं, यहाँ पे एक एफ ही है, वैसे हम लिख लेते हैं इसको। और माइनस में ज़ीरो पॉइंट दो पाँच को गुणा करेंगे तीन से, तो हम ज़ीरो पॉइंट दो पाँच को गुणा करें तीन से, पॉइंट को भूल जाओ पहले, पच्चीस को तीन से गुणा कर दो तो पच्चीस के कितने होते हैं, पिचहत्तर होते हैं। दो संख्या छोड़ के पॉइंट है तो दो संख्या छोड़ के वापस पॉइंट लगा लो, कितना आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पॉइंट सात पाँच बराबर। ये देखो यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पाँच है तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पाँच को गुणा कर दो दस से, पहले पॉइंट को भूल जाओ यहाँ से, पाँच को गुणा कर दो दस से, पाँच दे पचास, दो संख्या छोड़ के पॉइंट है तो दो संख्या छोड़ के पॉइंट वापस लगा लो, तो ये हो जाएगा आपका ज़ीरो पॉइंट पाँच ज़ीरो एफ। ठीक है, अब बराबर में क्या है, माइनस में क्या है, नौ है, तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नौ को सॉरी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो पाँच को हम गुणा करेंगे नौ से, तो ये हो जाएगा आपका, पॉइंट को भूल जाओ अभी, पाँच से गुणा कर दो तो नौ पंजे पैंतालीस और जीरो से गुणा कर तो जीरो ही आएगा, तो दो संख्या छोड़ के वापस पॉइंट लगा लो तो ज़ीरो पॉइंट चार पाँच आ जाएगा, तो माइनस में ज़ीरो पॉइंट चार पाँच। अब बराबर से इधर पॉइंट एफ वाले को एक तरफ ले आओ, तो यहाँ पर तो है एक पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो एफ, ये प्लस का ज़ीरो पॉइंट पाँच ज़ीरो एफ बराबर से इधर आएगा तो माइनस में ज़ीरो पॉइंट पाँच ज़ीरो हो जाएगा एफ बराबर, ये माइनस के माइनस के है ज़ीरो पॉइंट चार पाँच और बराबर से इधर जब हम माइनस के सात पाँच को ले जाएंगे तो ये प्लस का सात पाँच हो जाएगा, तो प्लस का ज़ीरो पॉइंट सात पाँच हो जाएगा। यहाँ पर हम इसको वापस लिख लेते हैं, माइनस ये हो जाएगा आपका ज़ीरो पॉइंट चार पाँच और माइनस का इधर लाए तो प्लस ज़ीरो पॉइंट सात पाँच। देखो पॉइंट के बाद में जो नंबर होते हैं उनको अलग अलग बोला जाता है, इसलिए मैं सात पाँच दो पाँच बोल रहा हूँ, बाकी तो है तो पच्चीस पिचहत्तर, लेकिन इसको हम अलग अलग बोलते हैं। तो अब हम एक में से ज़ीरो पॉइंट पाँच जीरो को घटाएंगे, तो एक पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो में से इस ज़ीरो पॉइंट पाँच जीरो को घटाएंगे, तो ज़ीरो में से ज़ीरो जाएगा तो ज़ीरो, एक ज़ीरो में से तो नहीं जाएगा, उधार लेंगे तो दस में से पाँच जाएगा तो पाँच बचेगा और यहाँ पे ज़ीरो आएगा। यहाँ पे कितना बचेगा, ज़ीरो पॉइंट पाँच जीरो एफ।
ठीक है, और यहाँ पर आ जाएगा आपका ये पैंतालीस है, तो यहाँ पर हम पिचहत्तर में से पैंतालीस को घटा लेंगे, तो पिचहत्तर में से पैंतालीस को घटाएंगे तो कितना बचेगा, तीस बच जाएगा। ठीक है, ज़ीरो और चार में से सात में से चार जाएगा तो तीन हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा आपका तीस आ जाएगा यहाँ पे, और वो भी तीस प्लस का आएगा क्योंकि प्लस की संख्या बड़ी है। यहाँ पर हम आप क्या करेंगे, भाग में ले जाएंगे, भाग में ले जाएंगे तो एफ बराबर क्या आ जाएगा हमारा, ये ज़ीरो पॉइंट तीस है ना, ज़ीरो पॉइंट तीस, तो ज़ीरो पॉइंट तीन ज़ीरो बटे ज़ीरो पॉइंट पाँच ज़ीरो। पॉइंट के बाद में दो अंक तो इसके भी पॉइंट से दो अंक तो इन दोनों का पॉइंट हटा देंगे, तो बचेगा हमारा एफ बराबर तीस बटा पचास, तीस बटा पचास, इसके ज़ीरो से ज़ीरो को काट देंगे तो हमारा जो फाइनल आंसर बचेगा एफ बराबर तीन बटा पाँच आंसर आएगा। तो ये था आपकी 2.2 प्रश्नावली पूरी। ये पूरी pdf आपको हमारे ऐप के अंदर मिल जाएगी। ऐप का लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। आप सवालों को अपनी किताब में से करके अपनी नोटबुक में इसी प्रकार से लिख सकते हैं। पूरी जो solution है इसकी pdf आपको ऐप के अंदर डाल देंगे, आप वहाँ से इसको डाउनलोड करके अपनी कॉपी में लिख सकते हैं। इस प्रकार से मैंने जो सवाल समझाए वो आपको समझ में आए होंगे। जो सवाल आपको समझ में नहीं आए तो आप मुझे ऐप में मैसेज कर देना या हमारे जो WhatsApp ग्रुप है उसको ज्वाइन कर लेना, वहाँ पर मुझे मैसेज करके पूछ सकते हैं आपको कौन सा सवाल समझ में नहीं आ रहा है। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको समझ में आया होगा। अगर समझ में आए तो इसको लाइक करना, दोस्तों के साथ में शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करके अपना जो एंड्रॉयड ऐप है इसको डाउनलोड ज़रूर से करना, क्योंकि अर्धवार्षिक के पेपर आपको वहाँ पर कई सारे उपलब्ध मिलेंगे। जल्दी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक जय हिंद जय भारत। चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करना है और एंड्रॉयड ऐप को डाउनलोड करना है।